तो आज मैं आपके लिए लेकिया आनु अनु स्नैक पाइम रेसिपी तो आज हम यही रेसिपी बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं बनाना खरसका नमक पारे के लिए मैंने लिए यहां पर 2 कप मैदा, इसके महीं दालेंगे तीच पूण सॉल्ट, ओन टीच पून अजवाइन प्तुछ और मैंने लिए हैं वन फ़ूर्थ काप आइल, तो आइल, को एक साथ नहीं दालेंगे थोड़ा थोड़ा करके दालें तो यह थोड़ा छिलर नहीं आटे तो यह बीशन दालने से यह आटे के साथ बहुत अच्छे से कमबाइन हो जाता है अगर आप एक साथ डालेंगे तो अच्छी तरह कमबाइन होने के लिए थोड़ा दिककत करता है के लिए N25 अब अमने इसमें मौयन लगा लिया है और छेक करने के लिए कि हमंद के अप्सेश ही पड़ा है या नहीं आप आठे को ले और इस तरीके से उसको बड़के देखिए अगर अगर आपका मैदा बंद जाता है इस तरीके से तो इसका मतलब है आपने जो ओयल डाला है इसके अंदर वो बिल्कुल ठीक पड़ा है सही क्वांटिटी में पड़ा है लेकिन अगर यह इस तरीके से नहीं बंदता है और बिखर जाता है तो आपको एक दो टी स्पून कर दें की जाती है नहीं है अगर से नहीं है यह कि तरीके से में लगा लेगे तो मैंने आप आपक कर लिया है और इतना डो लगाने के लिए मुझे थोड़ा सा ज्यादा ब्स काप और एक टेबल स्पून पानी लगा है और उससे बहुत ही अच्छा आरटा गुन कर तयार हो तो अब इस आटे को हम 15-20 मिनट के लिए धकर रग देंगे ताकि हमारा आटा सेट हो सके है तो हमारा आटा सेट होके तयार हो गया है तो चलिए इसके अब बना लेते हम नमक पारे इसको किसी भी फ्लैट सर्फेस पे निकाल लेंगे और एक बार फिर से इसको अच्छे से गूथ लेंगे आटा रखने के बाद थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है इसलिए हम इसको स्टार्टिंग में हार्ट गुनते हैं अगर हम पहले से ही सॉफ्ट आटा गुन देंगे तो यह और जादा सॉफ्ट हो जाएगा और नमक पारे उतने क्रिस्पी नहीं बन कर आएंगे तो इतने आटे में से में से इकल उकल चार पोर्षिन कर लेते हैं आऐ यह चार पोर्षिन मैं ने बना कर तयार कर लिये है अब इसमें से एक पोर्षिन को लेकर हम इसको बेल प्लेटे को अज़तर ना आपको कद्ला मोटा बेल मेडियूम कर और याacz peel मूटाई के लिए पीजा कड़ा कर दो कर दो एक त्रय देखें हैं आप इसको काटने के लिए पीजा का इंचर कर सकते हैं या नाइफ से भी आप इसको काट सकते हैं तो अब हम इसको काट लेंगे आपको जैसा शेप पसंद हो आप उस शेप का इसको काट सकते हैं लंबा चौकोर या किसी भी शेप का या डायमंड शेप का काट सकते हैं तो आज मैं यहां पर डायमंड शेप का काट रहे हूं तो इसको टल आप अपन नमक पारे तलनी के लिए तरह कक्लशी चल्टार में को अब कर दैं लोग तक saying तो नमक पारे उपर से जल जाएंगे लेकिन अंदर से रह जाएंगे इनको मंदी आच पे सेक लेते हैं तो यह नमक पारे तलकर तयार हो गया है तो चलिए निकाल लेते हैं इने केचन टावल पर अच्छे से तेल निचोड कर निकालें तो बाकी के नमक पारे भी इसी तरह सेक कर तयार कर लें जब आपके नमक पारे बिल्कुल अच्छे से थंड़े हो जाएं तब ही ने केसी एयर टाइट कंटेनर में भर कर स्टोर कर लें और इन नमक पारों को आप 15-20 दिन बल्कि एक महीने तक भी अराम से खा सकते हैं यह खराब नहीं होते हैं इस रेशिपी को बनाएं, खुद कनाएं सबको खिलाएं और अपना एक्सपिरियंस मेरे साथ जलूर सेर करें तो अगरे इस नमक अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करना करें शेयर करें और अपने ब्याले-ब्याले कमेंट्स देना ना भूलें मुझे आपके कमेंट्स का इंकजार रहेगा और यास गाइस प्लीज सब्सक्राइब ना चानल बेल आइकन को प्रेस करना नाव भूले ताकि जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में तिल नें बाई बाई टेक केर